क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं Social Security in India का ये है पार्ट नंबर टेन। इसमें हम लोग पूरा देखेंगे NPS national pension scheme, उसके अंतर्गत कौन इसको चलाता है, उसके अंतर्गत कौन कौन सी स्कीम आती है, सारा कुछ। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हम लोगों ने जो है प्रधानमंत्री लघु व्यापारी जो है मानधन योजना कर लिया था। अब ये आप हम लोग करेंगे आज राष्ट्रीय pension प्रणाली यानी कि नेशनल pension सिस्टम। देखो ये वॉलंटरीली है, अपनी स्वतंत्रता से स्वैच्छिक है, मतलब अगर आप चाहो तो कर सकते हो, ठीक। सेंट्रल गवर्नमेंट वाले जो होते हैं उनके लिए थोड़ा सा इसको जो है मैंडेटरी है, लेकिन बाकी सब लोग जो है इसमें कंट्रीब्यूशन स्वच्छता से आपने करिए। और और एक तरीके से जो है हमारे इंडियंस में रिटायरमेंट की सेविंग स्कीम है ये, ठीक। हमारे अंदर जो है सेव करके अपने लिए बुढ़ापे के लिए जो है pension का इंतज़ाम करना, बुढ़ापे के लिए कुछ जो है बचत करना, वो आदत डलवाने के लिए वाली स्कीम डाल लाई गई है। और ये जो है हमारा फ्यूचर में वही सिस्टमेटिक सेविंग करते रहो और एक मतलब सिटीजन्स के अमंग जो है ये वाली हैबिट डलवाने वाली बात करी गई है, ठीक। और ये सभी के लिए है, एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए, ठीक। और एनपीएस में क्या है कि इसको पीएफआरडीए जो pension fund regulatory development authority जो है ये मैनेज करती है और ये एक pension फंड में डाल देती है। अब इसमें कई सारे pension फंड मैनेजर बना रखे हैं इन्होंने, प्रोफेशनल फंड मैनेजर, इसमें एच डी एफ सी है, ठीक, और आपका और भी कई सारे एस बी आई भी है, ठीक। तो एक तरीके से ये क्या है, जो भी पैसा आप आपने सेविंग करी आपको वो मिलेगा साठ साल के बाद ही, ठीक। और तब तक जो है कई सारे आप fund manager, professional fund manager अपने चुन सकते हो जो कि आपके pension फंड में अपने पैसे डालेंगे। और कुछ कुछ जो पैसा है वो जो है आपका शेयर मार्केट में लगाया जाएगा, ठीक, कुछ बॉन्ड्स में लगाया जाएगा, कुछ जो है कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में प्राइवेट वाले जो होते हैं उनमें लगाया जाएगा। तो इस तरीके डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो मार्केट से पूरा टोटली मार्केट पे डिपेंडेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। एनपीएस का ये इसका एक क्रिटिसिज्म भी कहते हैं, खैर, लेकिन ये देखा गया है पीछे की काफ़ी अच्छा जो है रिटर्न रिटर्न मिलता है इसमें, बारह तेरह परसेंट तक भी मिल जाता है लोगों को, चौदह परसेंट तक भी। तो लोग इसको कर रहे हैं और लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा ये स्कीम है, ऐसा कहा जाता है। और इसमें pension फंड जो होता है आपका, वो आपको जो है जब आप ये मैच्योर हो जाएगा, साठ साल के आप हो गए, तो उसमें से ये होता है कि चालीस परसेंट जो है आप आपको pension में pension के तरीके से लेना होगा, उसको एन्युटी बोलते हैं, ठीक, एन्युटी बोलते हैं। pension के तरीके से आपको सौ रुपये मान लीजिए आपने जमा किए तो चालीस परसेंट आपको कम से कम चालीस रुपये जो है आपको pension एन्युटी में लेना पड़ेगा, बाकी साठ परसेंट आप एक साथ निकाल सकते हैं, ठीक। तो ये जो है एनपीएस का यहाँ पे ये चीज़ बताई गई है। और इसमें जो है आपका जो at the time of normal exit आप करते हो जो, तो जितना भी आपने पैसा बना रखा है वही लाइफ एन्युटी आप ले सकते हो पीएफआरडीए में के अंतर्गत, ठीक। insurance भी मिल सकता है आपको।
एनुटी के पैसे से आप insurance भी, ये insurance कंपनियाँ जो हैं वो आपको जो है लाइफ एनुटी दे देंगे। बाकी आप लमसम से पैसा निकाल सकते हो, जैसा कि मैंने आपको बताया। अच्छा, जो एनपीएस में आप पैसा डालते हैं उसमें आपको टैक्स छूट भी मिलती है, ठीक। तो वो किसके अंतर्गत मिलती है? आपका एटी सी सी डी के अंतर्गत मिलती है, इनकम टैक्स एक्ट के अंतर्गत। पहले जो था ये, अब देखिए क्या है कि डेढ़ लाख रुपए तक तो आप कर सकते हो, ठीक, जो आपको एटी सी सी डी में आप बाकी भी कुछ कुछ जो होते हैं जिसके, जिससे हमको छूट मिल सकती है, जैसे पी पी एफ होता है, ठीक, आपका पब्लिक प्रोविडेंट फंड होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो वो करने के बाद एनपीएस में भी अगर आपने इन्वेस्ट कर रखा है तो पचास हज़ार आप और उसके ऊपर कर सकते हो, तो टोटल दो लाख रुपए तक का आप एनपीएस के ज़रिए भी जो है टैक्स की बचत कर सकते हो। एडवांटेज क्या है? फ्लेक्सिबल है, pension मैनेजर जो चाहो आप खुद चूज़ करो, भाई लगेगा लेकिन पैसा मार्केट में ही, ध्यान रखना, ठीक। रेगुलेटरी जो है रिस्ट्रिक्शंस भी इसमें कम है, कोई ज़्यादा वो नहीं है, टोटली मार्केट रिलेटेड है, ये ध्यान रखना। इसमें इंडिविजुअल जो है अपना एक जो इन्वेस्टमेंट जो भी फंड मैनेजर उसको चेंज भी कर सकता है, ठीक, और ये भी कर सकता है कि उसको मान लो कि बहुत ज़्यादा जो है शेयर मार्केट, जैसे इक्विटी जो शेयर होता है, ठीक, तो सारा सबसे ज़्यादा परसेंटेज होता है पचहत्तर परसेंट तक होता, हो सकता है। तो आप चाहो, आपको लगता है ये ज़्यादा रिस्की, तो आप कम वाले रिस्की वाला भी ले सकते हो। तो फंड मैनेजर में ही, जैसे मान लीजिए आपने एच डी एफ सी चूज़ किया, ठीक, एस बी आई की जगह, ठीक, तो ये तो छः सात जो है इन, इनमें भी आपको वो चॉइस है कि आप बदल सकते हो। और किसी फंड मैनेजर के अंदर भी आप थोड़ा कंजर्वेटिव लेना चाहते हो, ज़्यादा आप नहीं रिस्क लेना चाहते हो, तो आप कम वाला इक्विटी वाले लो, जिसमें पचास परसेंट ही खाली शेयर मार्केट में पैसा लगेगा, मतलब शेयर्स में पैसा लगेगा, ठीक। और जो है बाकी जो है आपका बॉन्ड्स में, बॉन्ड सबसे ज़्यादा जो है सिक्योर होते हैं, ध्यान रखना, ठीक। फिर कॉर्पोरेट बॉन्ड हो गए, तो ये सारी चीज़ें उसमें लगा सकते हो। तो ये सब है, आप अपना पैसा देख भी सकते हो कितना क्या बढ़ गया है, क्या है क्या नहीं है, निकाल लेकिन साठ के बाद ही पाओगे। और सिंपल है बहुत ही, आपको परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर दे दिया जाएगा, उसके ज़रिए जो है आप उसको मैनेज करिए। आपके ये प्राण नंबर जो होता है ये <laughs> मतलब लाइफ टाइम रहता है, मैं कुछ और बोलने आया था, चलिए छोड़िए। तो ये चीज़ जब तक मतलब चलिए बोल देता हूँ, जब तक प्राण ना निकल जाए तब तक प्राण नंबर ही आपका रहता है, टिल लाइफ टाइम है ये, ठीक। और ये दो टीयर में रखा गया है, देखिए एक टीयर वन अकाउंट होता है और एक टीयर टू अकाउंट होता है, ठीक। आपका ये प्राण के अंदर एनपीएस में टीयर वन अगर नहीं होगा तो टीयर टू नहीं मिल सकता, ठीक। और दूसरी चीज़ ये है कि टीयर टू आपका नॉर्मल जैसे आप कोई जैसे ट्रेडिंग वेडिंग करते हो या वैसे ही है, इसमें कभी पैसा आप डाल सकते हो, कभी पैसा निकाल भी सकते हो, लेकिन टीयर वन में जो पैसा डालोगे उसी पे ही जो है टैक्स का छूट भी मिलेगी और उसी पे ही आपको जो है रिटायरमेंट के बाद ही ये पैसा मिलेगा टीयर वन वाला। टीयर टू वाले पे टैक्स छूट कुछ नहीं मिलेगी, अपना आप जो है खाली इन्वेस्टमेंट के लिए निवेश के तरीके से कर रख रहे हो, ठीक। लेकिन टीयर टू खुलता तभी है जब आपके पास टीयर वन हो, टीयर वन नहीं है तो टीयर टू नहीं खुल सकता। इसी में कभी कभी भी पैसा निकाल लो, कभी भी डालो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें टैक्स की छूट कोई भी इस तरीके की नहीं मिलती है, ठीक। पोर्टेबल है, आप जो है एनपीएस को प्रोवाइड जो है किसी भी जॉब को ले लो, कहीं पे भी ले लो, ठीक। और आपको जो है एनपीएस कोई ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जाके आपको चेंज करना पड़ेगा या फिर बदलना पड़ेगा।
सब जगह मतलब एनपीएस आपका आसानी से चल सकता है। जैसे मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी है ना, आप चाहो तो एयरटेल का ले लो, वही नंबर आप उठा के जो है जाके जियो का ले लो, वही नंबर जाके उठा के वोडाफोन का ले लो, ठीक, बाकी और तो कोई बचे नहीं जाता। रेगुलेटेड एनपीआई एनपीएस जो है गवर्नमेंट के द्वारा जो है आपका रेगुलेटेड है पीएफआरडीए के द्वारा, ठीक। तो काफ़ी जो है इसमें साफ जो है निवेश रहते हैं, नॉर्म्स और मॉनिटरिंग और परफॉर्मेंस भी रिव्यू का होता रहता है फंड मैनेजर का बाई एनपीएस ट्रस्ट, ठीक। मॉडल इसमें कई सारे हैं जो मैंने आपको बताया, मॉडल जो है कई सारे, एक ऑल सिटीजन मॉडल है, उसमें कोई भी एनपीएस ज्वाइन कर सकता है अगर उसका मन है तो, स्वच्छता से आपकी जो है स्वैच्छिक वो है, ऑटोनॉमी है, वॉलंटरी है। और गवर्नमेंट सेक्टर मॉडल भी है, कॉर्पोरेट मॉडल भी है, अटल pension योजना भी है, ध्यान रखना ये चार मॉडल हैं इसके अंदर। तो देखिए ऑल सिटीजन मॉडल जो पहला वाला है, सभी सिटीजन मॉडल वाला, पात्रता एलिजिबिलिटी क्या है कि जितने भी नागरिक हैं भारत का कोई भी, और वो यहाँ पे या तो रेसिडेंट हो या फिर ना हो, यानी कि एनआरआई भी इसको खोल सकते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि NRI can not open NPS then it will be a wrong statement. NRI can also open open an NPS account, ठीक। तो ये सिटीजन ऑफ इंडिया कोई भी हो ये कर सकता है। एप्लीकेंट 18 से पैंसठ साल के बीच में होना चाहिए, याद रखना पैंसठ साल तक के बीच में होना चाहिए, यानी कि आप 60 साल के बाद भी इसको खोल सकते हो कम से कम 5 साल के लिए, ठीक। तो ये चीज़ है। और इसका जो सबमिशन है, आप जाके एप्लीकेशन में डालना, point of presence service provider किसी पास जाके भी आप खोल सकते हो, केवाईसी करा सकते हो। और केवाईसी जो है नो योर कस्टमर वाली चीज़ होती है, ये इसलिए ज़रूरी है कि भाई जिस जो भी एनपीएस ज्वाइन कर रहा है वो सही व्यक्ति है, ऐसे तो नहीं फर्जी वर्जी कोई आके जो है ऐसी बस पैसा भारत के उसमें निवेश कर दे रहा है। तो अपने डॉक्यूमेंट दे, देने पड़ेंगे। अब जो है एनपीएस ई भी हो गया है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक भी हो गया है। ऑनलाइन सब्सक्राइबर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकता है, कंट्रीब्यूशन कर सकता है, फैसिलिटी अंडर एनपीएस। मैंने खुद जो है ऑनलाइन किया है, कहीं पे भी कुछ भी जाने की जरूरत नहीं पड़ी थी। बस मैंने जो है इनकी जो वेबसाइट, इनका मोबाइल वो भी है, एप्लीकेशन भी है, आप उसको उस पर भी जाके आराम से कर सकते हैं। जो भी डॉक्यूमेंट, आधार कार्ड है अगर आपके पास, तो सारी चीज़ें हो जाती हैं, वहीं से डेटा निकाल लेता है, वहीं से फोटो निकाल लेता है, ठीक। आधार पैन होना चाहिए, सब खुल जाता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। बाकी जो है कुछ कुछ चीज़ें अपलोड करनी पड़ती हैं, साइन वाइन वो सब भी कर लो, ठीक। तो ऑनलाइन वाली चीज़ है, ई एन पी एस बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रॉनिक ऑनलाइन सब्सक्राइबर पंजीकरण और वितरण सुविधा प्रदाता, ठीक। कंट्रीब्यूशन हो सकता है ऑनलाइन, ई बोल रहा है ये, ठीक। और ये परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर मिल जाएगा ई एन पी एस से आप डायरेक्टली उसमें कंट्रीब्यूशन मतलब पैसा जितना डालना नहीं डालना वो सब भी आप आसानी से कर सकते हो। अच्छा, एन पी एस में कितना पैसा डालना है इसकी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि इसमें ऐसा नहीं कि काला धन पूरा उठा के इसी में डाल दिया।
क्योंकि इसको ये साफ साफ इसमें लिखा हुआ है कि prevention of money laundering act के अंतर्गत जो आपकी अर्ध न्यायिक संस्था है, ठीक, कौन सी, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट, ठीक, जो कि इसको इम्प्लीमेंट करती है, लागू कराती है प्रिवेंशन मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को, वो हर बार जब भी आप पैसा डालोगे तो बताता है कि जो आप दे रहे हो ये बिल्कुल मतलब सही पैसा दे रहे हो, और बाद में इनके पास पूरा गवर्नमेंट का पूरा अधिकार है कि वो इस पर छानबीन कर के देख सकें कि कहीं ऐसा तो नहीं गलत सोर्सेस से पैसा आ रहा है। तो ऐसा नहीं कि लिमिट नहीं है इसमें, तो आप कुछ भी इसमें पैसा डालते रहो तो उसमें जो है फंस सकता है मामला। Any individual can open a pension account, कोई भी खोल सकता है, ठीक, ई एन पी एस का यूज़ करते हुए। उसके पास फॉलोइंग कोई ऑप्शन है, एक तो आधार कार्ड के थ्रू खोल ले भाई, K Y C, N P S, O T P आएगा दे देना। ओ टी पी क्या होता है, one time password mobile number पर। जो मोबाइल नंबर आपने अपने आधार नंबर पर दिया होगा वो मोबाइल नंबर आपके पास है तो आधार नंबर से आप करिए, उस, उसी मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आएगा, खट से डाल देना, ठीक। डेमोग्राफिक डिटेल और ये सब कुछ जो है आधार कार्ड से उठा लेता है, ठीक। और आपको जो है कुछ एक फ़ोटो अपनी स्कैन कर, करके लगानी पड़ेगी सुंदर सी, और जो है इन केस आपका जो है फ़ोटो अलग है आधार पे जो फ़ोटो है उससे, तो आपको जो है जो है ये मतलब इसमें ये मतलब इसमें ये है कि अगर आपकी फ़ोटो जो है आधार से अलग है तो आप चाहते हो कि आधार वाली फ़ोटो नहीं अलग अलग, क्योंकि आधार में इतनी अच्छी खूबसूरत फ़ोटो आती है ज़्यादातर लोगों की कि लोग पहचान में नहीं आते हैं, तो अगर आप चाहते हो दूसरी फ़ोटो लगाना तो आप अपलोड कर दो, उसके बाद आपसे फ़ीस ली जाएगी। देखो मैंने जब खोला था, इसको बताता हूँ ऑनलाइन, तो उन्होंने मुझसे पंद्रह सौ रुपये लिए थे, ठीक, हज़ार रुपये उन्होंने टीयर टू में डलवाए थे, या सुनिएगा, टीयर टू में हज़ार रुपये, और टीयर वन के बाद बाद ही खुलता है टीयर टू वाला अकाउंट, ठीक, और टीयर वन में जो है पाँच सौ रुपये का वो जो भुगतान करवाया था। तो इस तरीके से आप बैंक, क्रेडिट कार्ड, इन सबसे जाके पेमेंट कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन क्या है, ई एन पी एस के जरिए जाने का। आप पैन कार्ड है आपके पास, के वाई सी वेरिफिकेशन करा लो, बैंक के थ्रू जाकर जो है वहाँ पे भी वही सारी चीज़ें हैं, आपको पूछेगा, ओ टी पी आएगा और उसके थ्रू जो है आप कर सकते हो, अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हो, फिर आपसे पेमेंट ले लेगा, ठीक। इसके अलावा इन एडिशन एन आर आई भी इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। एन आर आई ग्राहक को चाहिए, उनका देखो कोई अकाउंट होना चाहिए इंडिया में, ठीक है, मतलब कोई दो तरीके के उनके पास अकाउंट होने चाहिए। एक अकाउंट होता है नॉन रिपैट्रिएबल अकाउंट, ठीक, और एक होता है रिपैट्रिएबल अकाउंट। आरबीआई इन दोनों को ही खोलने की इजाज़त देती है। अगर ये आपका अकाउंट है, इस अकाउंट का स्टेटस के हिसाब से वो आपको जो है अकाउंट डिटेल देनी पड़ेगी, स्कैन कॉपी पासपोर्ट की देनी पड़ेगी, और आपको जो है अपना प्रेफर्ड एड्रेस जो भी जहाँ पे भी आप चाहते हो, मान लीजिए आप दुबई में रहते हो, वहाँ का आपने एड्रेस दे दिया, तो ऐसा है जो एक्स्ट्रा पैसा लगेंगे वहाँ पर जो है ये कम्युनिकेशन और ये सब भेजने का डॉक्यूमेंट, वो पैसा भी आपको ही देना पड़ेगा, ठीक। प्रोसेस क्या है, ई एन पी एस को यूज़ करने का, उपयोग करने की प्रक्रिया क्या है, तो देखिए इसमें ये बताया गया है कि आप विजिट करिए, रजिस्टर करिए अपने आप को, ऑनलाइन अकाउंट बनाइए, पैन नंबर दे दीजिए, अकाउंट अकाउंट दे दीजिए, के वाई सी पूरा करिए, अपनी फ़ोटो लगाइए, ठीक।
और उसके बाद जो है ये चेक किया जाएगा वाइल रजिस्टरिंग सब्सक्राइबर तो आपका ये पैन अकाउंट डिटेल और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है ऑनलाइन इसको जो है वैलिडेट करेगा, सत्यापित करेगा और उसके बाद subscriber will then select the bank bank select कर सकता है, जिससे के वाई सी वेरिफिकेशन करिए, अपनी पर्सनल डिटेल फोटोग्राफ सिग्नेचर डाल देगा और उसके बाद जो है सब्सक्राइबर को कंट्रीब्यूशन कर सकता है मतलब वहीं बैंक के थ्रू जो पैसा वैसा देना होता है पेमेंट और वंस पेमेंट हो गया तो उसके बाद जो है प्राण नंबर आपको मिल जाएगा, जो प्रोवाइडेड ऑनलाइन ही मिल जाता है सब्सक्राइबर को, ठीक। और ये कब तक रहता है? जब तक इंसान के प्राण ना निकल जाए, मतलब कि लाइफ टाइम रहता है। और the detail submitted by the subscriber will be send through C R S system. जो भी डिटेल आपने सबमिट करी है सब्सक्राइबर को वो भेजी जाएगी central record keeping agency for national pension system के द्वारा, ठीक, टू द सेलेक्टेड बैंक. उस बैंक को दिया जाएगा ताकि वो पीछे अपना जो है वो वो खुद भी अपना सत्यापन करवा लें बैंक से कि हाँ भैया सही डिटेल दी है कि नहीं दी है, ये वाली बात है। और after the verification of the K Y C by the bank the PRAN will become active and operational. PRAN number जब एक बार सत्यापन हो जाएगा तो प्राण नंबर एक्टिव हो जाएगा और कब तक एक्टिव रहेगा वो आप जानते हैं, ठीक। प्राण किट जो है आपकी, इसमें प्राण कार्ड होता है, I pin T pin number आता है, ठीक, सब्सक्राइबर मास्टर रिपोर्ट होती है, ये आता है वो वहाँ से क्या कहते हैं वो भेजते हैं उसको एनवेलप में, ये सारी चीज़ें उसमें मिलती हैं, ठीक। सब्सक्राइबर रजिस्टर्ड एड्रेस पे भेजा जाता है और इसको फिर वापस भेजना होता है। हालांकि मैंने नहीं भेजा तो मुझे या, मतलब इन्होंने यहाँ पे कहा है कि प्रिंट आउट निकाल के फिर उसमें अपना पेस्ट और फोटोग्राफ ये सब लगा के भेज सकते हो वापस, ठीक। मैंने नहीं भेजा, बाकी उन्होंने कहा था नब्बे दिन में बंद हो जाएगा। तो ये वाली ये वाला भी आप अपना सकते हो या फिर ऑनलाइन भी आप उसका जो है एक तरीका है, ऑनलाइन भी आप जाके उनकी वेबसाइट पे दे रखा है, आराम से प्राण को जो है वैलिडेट करा सकते हो, ठीक। सब्सक्राइबर जो है वो सब्सिक्वेंट कंट्रीब्यूशन अपना डेबिट कार्ड जैसा भी है वैसा पैसा डाल दीजिए। मान लीजिए आठ डाला तो टी प्लस टू यानी कि आठ ट्रांजैक्शन हुआ तो दो दिन और लगेगा, आपका कंट्रीब्यूशन एनपीएस में चला जाएगा, तब तक वो वेरीफाई वो सब करते हैं, ठीक। ये पैसा कहाँ से आया ये है, तो ऐसा इसमें काला धन मत डालने की कोशिश कोई भी ना करे। और यह आप लोग को नोट करना है कि रजिस्ट्रेशन एपीआई का अगर आपने कर रखा है, ठीक, रजिस्ट्रेशन जो है please note that registration for API APY, APY क्या होता है? Atal pension yojana can not be done, ये यहाँ से नहीं हो सकता है, उसका अलग से जो है आपको जो है बैंक ब्रांच जाकर कराना होगा। किसको? अटल pension योजना, उसमें भी कोई भी व्यक्ति जो है कर सकता है। और इसी जो है स्कीम के अंतर्गत वो आता है मॉडल एपीवाई वाला, अटल pension योजना वाला, ठीक। बाद के योगदान का प्रसंस्करण मतलब कि प्रोसेसिंग ऑफ सब्सिक्वेंट कंट्रीब्यूशन, जो भी आप कंट्रीब्यूशन करोगे ऑनलाइन करो चाहे ऑफलाइन करो, जो भी जो भी सब्सक्राइबर है वो टीयर वन में कंट्रीब्यूशन कर सकता है ई निप्स के जरिए, मतलब ऑनलाइन के जरिए उसको जो है active tier one tier two account जब एक बार एक्टिव हो जाएगा, जब पीछे मैंने बताया था कि आपको सिग्नेचर करके सारी चीज़ें भेजनी होंगी, ऑनलाइन भी कर सकते हो आप, ऑथेंटिकेट हो जाएगा आपका प्राण यूजिंग ओ To your registered mobile number. बार बार आपसे पूछेगा, ओटीपी आपको दिया जाएगा, आपने उसको करोगे, फिर जो भी पैसा आपको भेजना है इंटरनेट बैंक के जरिए, डेबिट कार्ड के जरिए, क्रेडिट कार्ड के जरिए आप पैसा दो। पैसे लेते समय कोई मना नहीं करता है, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी। ठीक, गवर्नमेंट मॉडल क्या है? पहले हमने कौन सा मॉडल देखा? ऑल सिटीजन्स। अब वाला कौन सा मॉडल है? ऑल नहीं नहीं, गवर्नमेंट मॉडल है। ठीक है, अब देखो इसमें ये तो मैंडेटरी है, जो मैंने, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया, एनपीएस लेना मैंडेटरी है अगर उन्होंने ज्वाइन किया है सर्विस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑन और आफ्टर 1 जनवरी 2004 के बाद, उस दिन या उसके बाद अगर आर्म फोर्सेस छोड़ के आपको मैंडेटरी है that you have to join the NPS system. ठीक, और इसमें यह है ही इज एन, अगर एम्प्लॉय है सेंट्रल ऑटोनोमस बॉडी का who has joined on और आफ्टर 1 जनवरी 2004, एक ही बात है, तो आपको एनपीएस लेना पड़ेगा। कॉर्पोरेट मॉडल क्या है? देखिए कॉर्पोरेट मॉडल में ये होता है कि जैसे कई सारी कंपनियां हैं, कॉर्पोरेट मतलब कंपनियां हो गई, इन्फोसिस हो गया, जो भी है, वो अगर चाहे तो वो अवेल कर सकते हैं। ठीक, कौन कौन सी इसमें इकाइयाँ एंटिटीज हो सकती हैं कॉर्पोरेट मॉडल के अंदर? वो वाली इकाइयाँ जो कंपनीज एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं, पंजीकृत हैं। ठीक, और पंजीकृत है वेरियस कोऑपरेटिव एक्ट्स, यानी सहकारी जो है अधिनियम के अंतर अंतर्गत पंजीकृत हैं। ठीक, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस कैसी, जैसे कि आपकी ओएनजीसी हो गया, ठीक, ये सब सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज होती है। स्टेट पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज भी हो सकती है किसी राज्य की, सार्वजनिक जो है आपकी क्षेत्र की उद्यम। इसके अलावा रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म हो सकता है, रजिस्टर्ड लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप होती है। अच्छा, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप मैं कई बार आप लोग बता चुका हूँ, क्या कोई यहाँ पे कमेंट करके बताएगा होशियार बच्चा कि जो है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप क्या? अच्छा, मैंने एक चीज़ देखी है, जब आप लोग को जो भी चीज़ मैं प्रोवाइड करता हूँ उससे अलग आके लोग जो है वो कहेंगे कि ये नहीं मिला हमको, वो नहीं मिला। जो दिया जा रहा उसके तो कोई आंसर देने नहीं है आपको, खाली आके जो नहीं है उसको क्यों बोलने लगते हो? मतलब पढ़ना आपको वैसे भी नहीं है, लेकिन बस आके यहाँ पे आके जो है डिस्ट्रैक्ट करना है लोगों को। ठीक, अगर सोशल सिक्योरिटी दिया जा रहा है तो Accountancy मांगने लगेंगे, Accountancy दे दो तो इंडस्ट्रियलाइजेशन मांगने लगेंगे। ये लोग जो है ये पढ़ने में इंटरेस्टेड बिल्कुल भी नहीं है, जो उनको दे दो उससे खुश नहीं है। तो इनको खुश करने के लिए यहाँ पे वीडियो भी बनाया, नहीं बनाया जा रहा है। अगर आपको इतना ही अगर इंटरेस्ट है तो जो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ उसके जवाब दिया करो, फिर बोला करो कि सर ये वाली चीज़ भी आगामी उसमें दे दीजिएगा। ठीक, आके आप लोग ऐसे बोलने लगते हो कि ये जो दो वो नहीं, ये कब आएगा वो कब आएगा, क्या मतलब है आप लोगों का? आप लोग तो ऐसे बिहेव करने लगते हो जैसे हम लोग की बिल्कुल जो है, जो है हमने कर्ज ले रखा है आपसे कि जो है हम ला के देंगे ही देंगे। अगर आपको जो दिया जा रहा है उसको आप अहमियत नहीं समझ रहे हो तो आप बाकी क्या समझोगे आप? तो शांति से अपना इसका जो भी मैं क्वेश्चन पूछा करूं उससे कमेंट दिया करूं, मुझे लगना चाहिए कि आप पढ़ने वाले हो। सिर्फ यहाँ पे आके जो है ये नहीं तो वो नहीं, वो नहीं तो ये नहीं, ऐसे करते रहते हो खाली आकर। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चंस के आंसर भी करिए, फिर आप, मैं वो देख लेता हूँ, अगर ज़्यादा कोई ऐसा करता है मैं तुरंत हाइड कर देता हूँ, कोई जरूरत नहीं है ऐसे सब्सक्राइबर किए मैं। ठीक, आगे देखिए क्या है, anybody incorporate under any act of parliament और स्टेट लेजिस्लेचर, इन लोग, ये लोग भी कॉर्पोरेट मॉडल को अपना सकते हैं। कोई प्रोप्राइटर कंसर्न है, प्रोप्राइटरशिप यानी कि जैसे जीएसटी वीएसटी के लिए लोग आजकल प्रोप्राइटरशिप बनाते हैं, वो भी इसको कॉर्पोरेट मॉडल के अंतर्गत जो है ले सकता है। ट्रस्ट और सोसाइटी जो बनाती हैं, सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट होता है उसके अंतर्गत भी, तो वो भी जो है कॉर्पोरेट मॉडल को अपना सकता है। यहाँ पे देखिए ये चीज़ गलत हो गई है, ये चीज़ 18 साल होगी, ठीक है, 18 से पैंसठ है। कोई भी एम्प्लॉय इस कॉर्पोरेट एंटिटी का, ठीक है, और वो अगर एम्प्लॉयर जो कि enrolled by the employer having Indian citizenship, कोई भी एम्प्लॉय कर्मचारी किसी नियोक्ता ने, ठीक, जो है वो जो कि इंडियन सिटीजनशिप है 18 से पैंसठ साल के बीच में और कंप्लाई करता है केवाईसी नॉर्म्स, तो वो एलिजिबल है, पात्र है कि वो रजिस्टर कर सकता है अंडर एनपीएस, ठीक, तो कॉर्पोरेट मॉडल के अंतर्गत हो जाएगा। और ये आखिरी मॉडल जो है वो है अटल pension योजना। अटल pension योजना के लिए बैंक ब्रांच में जाके आपको अलग से जो है लेनी पड़ती है, इसमें भी pension मिलती है आपको। 18 से ये 60 नहीं होगा, 40 होगा, ध्यान रखिएगा 40, ठीक। और ये एप्लीकेबल है सभी सिटीजन्स के लिए 18 से 40 साल के बीच में। 60 साल के बाद ही इसमें भी pension मिलेगी, लेकिन 18 से 40 साल के बीच में ही पात्र हैं जो लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कोई एक इकतालीस साल का हो गया तो नहीं ज्वाइन कर सकता है, और ये असंगठित क्षेत्र के लोग ही ज्वाइन कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। और ये मतलब अनऑर्गेनाइज सेक्टर में तभी माने जाएंगे जब उनको रेगुलर जो है नियमित जो है रोजगार नहीं मिल रहा हो, चाहे वो सेंट्रल हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, या फिर कोई ऑटोनोमस बॉडी हो, पब्लिक सेक्टर, ये सब में कहीं पे भी अगर रेगुलर एम्प्लॉयमेंट नहीं है, सामाजिक सुरक्षा वाले बीमा, pension, ये सब कुछ नहीं है, तो वो असंगठित क्षेत्र में माना जाएगा। और जो है उसका जो भी नियोक्ता है वो असिस्ट करेगा कि रिटायरमेंट बेनिफिट उसको मिले, सोशल सिक्योरिटी स्कीम कराई जाए, एनी ऑफ द फॉलोइंग जो है अगर इन सब में किसी में भी नहीं है वो, ठीक है, सोशल सिक्योरिटी स्कीम कौन कौन से भी बताऊंगा, तो वो फिर अटल pension योजना ले सकता है। वो कौन सी जो है स्कीम एक्ट है जिसके अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति जो है रजिस्टर्ड है, मेंबर है, इंश्योर्ड पर्सन है, तो वो अटल pension योजना नहीं ले सकता। EPFO employees provident fund miscellaneous provision act उन्नीस सौ बावन, coals mine provident fund miscellaneous provision उन्नीस सौ अड़तालीस, सीमैन प्रोविडेंट फंड आपका Assam tea plantation Jammu and Kashmir employee provident fund उन्नीस सौ इकसठ, ठीक। और ये जो स्कीम है आपकी अटल pension योजना वाली, ये एप्लीकेबल है सभी पर्सन्स पे जो कि असंगठित क्षेत्र में है, और उनको जो है मिनिमम हजार रुपए की pension मिलेगी, ठीक। अच्छा, इसमें ये चीज़ यहाँ पे कह रहा है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो लोग भी हैं, अब अटल pension योजना में क्या होता है कि जितना आप जो डालते हो, कंट्रीब्यूशन करते हो, उतने ही जो है सेंट्रल गवर्नमेंट भी कंट्रीब्यूशन करती है, ऐसा होता है ना। तो अब अगर आप अटल pension योजना का जो है लाभ ले रहे हो, ठीक, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कंट्रीब्यूशन होगा वो ए, उसकी एक लिमिटेशन है। उसकी लिमिटेशन ये है कि मान लीजिए अगर उसी व्यक्ति ने एनपीएस भी ज्वाइन कर रखा है तो उसका जो है मिनिमम एक हज़ार और साल में बारह हज़ार से ज़्यादा जो है कंट्रीब्यूशन नहीं होना चाहिए एनपीएस में। टीयर वन और टीयर टू दोनों को मिलाकर बात हो रही है, ठीक। और जो है provided the person makes an minimum contribution उसका हज़ार होना चाहिए पहले पहले वाले टीयर में, टीयर वन में, ठीक। तो उसके बाद ही जो है सेंट्रल गवर्नमेंट उसको देगी। ये नहीं कि आपने पता चला आप यहाँ बता रहे हो कि मैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर का हूँ, एपीआई को आपने ज्वाइन कर लिया, उधर एनपीएस में आप लाखों रुपए डाल लो, तो ये चीज़ नहीं होगी, ठीक। मोबाइल ऐप भी बन गया, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया, मैंने खुद खोल रखा है मोबाइल ऐप के जरिए ही। और देखो कई सारे बैंक वैंक भी कर खोलते हैं एनपीएस को, लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि आप खुद सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट वाला जो ये खुद का इनका ऐप है उसी से करिए। Subscriber can access latest account detail इसमें मिल सकती है। सीआरए वेबसाइट पे जाके अपना प्राण और ये जो है पासवर्ड आप डालोगे, आसानी से उसमें जाओ, कंट्रीब्यूशन करो और जो है पैसे उसमें देखते भी रहो कौन कौन है फंड मैनेजर, सब कुछ वहीं से चेंज हो जाता है। ऐप अभी क्या क्या प्रोवाइड करता है फीचर्स, देखिए कितनी होल्डिंग हो गई है, मतलब कितना पैसा आपने अभी तक जमा कर चुके हो। ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट जो है आपका फॉर द ईयर ईमेल पे आ जाता है, आपके contact detail, telephone, mobile number, email और ये सब आ जाता है। पासवर्ड और चेंज कर सकते हो, अकाउंट डिटेल्स देख सकते हो और आप जनरेट वनरेट भी कर सकते हो अपना पासवर्ड फिर से। और पांच लास्ट जो कंट्रीब्यूशन आपने किए वो सब भी आप देख सकते हो इस वाले जो है एप्लीकेशन के जरिए। तो इसी के साथ में हमारा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है और हम लोग अगले उस वाले में देखेंगे pension परिवार तथा मातृत्व लाभ, यानी कि pension family and maternity benefit जो है आपका अगले पार्ट में। तो तब तक के लिए लेते हैं आप लोग से अलविदा। देखिए आप लोगों को बता दूं कि हमारे जो है EPFO और UPSC 2021 का जो है कंप्लीट पेड ग्रुप और टेस्ट सीरीज के पेड ग्रुप चालू है। अगर आप लोग ज्वाइन करना तो eight five six four double zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। जय जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।